सिंगह संखाली करो की जनता आती है कवी रामदारी सिंदिन करकी जब इस कवीता को गाया गया तो इस आवाज ने ऐसा तहल का मचाया कि लाखों की तादाद में दिल्ली हाहाकार से गूज उटी थी ये बोल एक 73 वर्षिय बुजर्ग बोल रहा था इसी बोल से दिल्ली की राजनिती में तूफान आने वाला था असल में तारीक थी 25 जून 1975 की जगह दिल्ली का रामलिला मेदान ये दिल्ली का बेहत गरम दिन था मोसम के साथ साथ राजनिती का पारा भी गरमा गया था इस रेली से राजनिती में भूचा लाने वाला था ये व्यक्ति कोई और नहीं बलकि जह प्रकास नराइन थे और दिली के राम लीला मेदान में रेली कर रहे थी दूसरी तरफ सपदरकंज रोड पर बैठी ततकालिन परधान मंतरी इंद्रिया गांदी अंदर ही अंदर ड्रे जा रही थी उन्हें ये डर सता रहा था कि अब सता जाने वाली है इसी डर से उफजा था वो इधिहास का काला दिन जिसे नाम दिया था इमरजेंसी ना बोलने की आजादी थी ना लिखने की जिसने भी उलेंगन की हिमाकत की थी उन्हें जेल में डाल दिया था अकबारों पर बेहन लगा दिया था लाखों लोगों की नस बंदी तक करवा दी थी हजारों नेताओं को जेल में ठूस दिया था आखिर इमर्जेंसी की पटखता कैसे लिखे गई थी और वे कौन लोग शामिल थी जिन्होंने इसे देश का काला दिन बना दिया था आखिर उस दोर में ऐसा क्या हो रहा था इतिहास का काला दिन आखिर कैसे आया था तो चलते हैं आज से 46 साल पहले इतिहास के उस दोर में जहां ये सब घटित हो रहा था 1971 का साल चल रहा था भारत पाकिस्तान गुद के बाद बांगलादेश नया मुल्क बन गया था और इसी दोर में लोकसभा के चुनाव चल रहे थी राय बरेली से इंद्रा गांधी ने लोकसभा चुनाव जीत लिया था और देश में इंद्रा गांधी की सरकार बन गई थी मगर उनके परतिद्वंदी रे समाजवादी पार्टी के राज नारायन अपनी जीत को तै मान रहे थी मगर जब परिणाम आया तो राज नारायन के होश तक उड़ गए थी इंद्रा ने भारी बहुमत से विजे हासल की थी हारेवे राज नारायन ने इंद्रा पर आरोब लगाया कि इंद्रा ने चुनाव में धान ली करके जीत पाई है उन्होंने इंद्रा गांदी को चुनोती देते हुए इलाबाद हाई कोट का दर्वाजा खटखटाया हाई कोट के फेसले ने लंबा सफर तै किया था और फिर तारीक थी 12 जून 1975 की आज ही के दिन राइबरेली चुनाव को लेकर फेसला आना था सपदर गंज रोड पर मोजूद इंद्रा गांदी आज काफी उदास नजर आ रही थी पासी में बैठा उनका चोटा बेटा संजे गांदी उन्हें भरोसा दिला रहा था कि फेसला अपने पक्स में ही आएगा आप बेफिक्र रहे सुबह के दस बज रहे थी और ये नजरा था इलाबाद हाई कोट का हाई कोट के न्याइदीस जगनमहन सिन्ना जब अपने चेंबर से कोट रूम में आए तो वहां मौजूद सबी लोग खड़े हो गए थी हर कोई उस फेसले का बेसबरी से इंज़ार कर रहा था मुख्य न्याइदीस जगनमहन ने जब अपना फेसला सुनाया तो वहां मौजूद लोगों के होश उड़ गए थी उन्हें अपनी आखों पर विश्वास नहीं हो रहा था असल में ये फेसला इंदरा गांदी के खिलाब था इस फेसले ने इंदरा गांदी को 6 साल के लिए वोटिंग देने का अधिकार तक छीन लिया था और उनकी लोगसबा सदे सता भी रद कर दी थी जब ये फेसला सुनाया जा रहा था तब इंदरा गांदी का बेटा संजे गांदी अपने गुडगाओं वाले मारूती प्लांट में मुझूद थी संजे गांदी को जब इस फेसले की भनक लगी तो वे तुरन थी सबदर्गज रोड पर पहुँच गए थी इस फेसले की वज़े से राजनिती में भूचा ला गया था इस दिन सबदर्गज रोड पर कोई सोया नहीं था बस आगे की प्लानिंग चल रही थी इंदिरा गांदी भी काफी डर गई थी इंदिरा इस्तीपा देने को भी तैयार थी राजनिती के सियासी गलियारों में आइडिया लगया जा रहा था कि अगला प्रदान मंतरी अब कौन होगा इस समय सबदर्गज रोड यानि इंदरा गांदी के आवास पर दो तरह की कोटियां हुआ करती थी एक खेमा था इंदरा गांदी का तो दूसरा था संजे गांदी का जिसे इतियास में कीचन केबिनेट कहा गया था और इनी तथा कतित बुदिजीवयों के द्वारा देश को चलाया जा रहा था पच्छी मंगल के मुख्य मंतरी सिद्धार्थ शंकर राय इंदरा गांदी के काफी नजदी की हुआ करती थी दूसरी तरब संजे गांदी के मित्रों की लिष्ट तो बहुती ज़्यादा लंबी थी हर्याना के मुख्य मंतरी बंशीलाल केंद्रियगरी राज्य मंतरी ओम महता सूचना एंव परसारण मंतरी विद्याचरण शुकल और फिर स्टीम ने तैय किया कि इंद्रा गांदी इस्तिफा नहीं देगी और यहीं से इंद्रा गांदी का एक नया ज्याय शुरू होता है तारीग थी 20 जून 1905 की इंद्रा गांदी ने दिली में एक बड़ी रेली की थी करीब 10 लाक लोगों की आने की संभावना थी संजे गांदी ने अपना पूरा दम खम दिखा दिया था सरकरी मशीनरी का दुरूपयों करते हुए काफी लोगों की भीड कटा की थी हर्याना, राजस्तान, उतरप्रदेश इन राज्यों से भाड़े की लोगों को रेली में लाया गया था इस रेली का मकसद था कि जनता इंद्रा गांदी के साथ है ताकि विपक्स को करारा जवाब दिया जा सके उदर विपक्स के नेता जैपरकास नाराण ने तैय किया दिली के रामलीला मेदान में 25 जून को एक बड़ी रेली करेंगी और देश के कोने कोने से जनता आकर इस तानाशाई सरकार को जवाब देगी इस खबर से इंदिरा सक्ते में आ गई थी अब वे चाहा रही थी कि किसी भी तरह लोगों को रेली में ना आने दिया जाए तब इंदिरा गांदी ने दूरदर्शन पर बोबी फिल्म को परसारित करवा दिया था जो उसमें केल सिनेमा होल में ही चलती थी ताकि लोग फिल्म देखने में मस्गूल हो जाए और जेपी की रेली फ्लोफ हो जाए तारीक थी 23 जुन 1905 की जैप्रकास नाराइंट पटना एरपोर्ट से दिल्ली एरपोर्ट के लिए उडान भरने ही वाले थी मगर उन्हें जवा मिला कि आज मोसम खराब है इसलिए विमान को उड़ाया नहीं जा सकता असल में यह भी इंद्रा गांधी की एक चाल थी ताकि जैप्रकास दिल्ली पहुंचकर रेली में सामिल ही ना हो पाए बुजूग जैप्रकास मिमार भी थी आखिरकार वे ट्रेन पकड़कर अगले ही दिन दिल्ली हाजिर हो गए थी 25 जून की रेली में देश के कौने कौने से लोग आये थी ऐसी भीट दिल्ली में पहले कभी नहीं देखी गई थी जनसेलाब इतना था कि रामलिला मेदान से संसत भवन तक लोग फेल गए थी इस समय ही जैप्रकास नरायन ने कहा था कि सिंगहसन खाली करो कि जनता आती है और फिर लोगों ने दोनों हाथ खड़े करके उनका समर्थन किया था उन्होंने पुलिस और सेना को भी नसियत दे डाली कि हुकूमत के गलत फैसलों का साथ ना दे 25 जोन 1935 की शाम डलते डलते जेपी ने रामला मेदान से घमासान का एलान कर दिया था उस दिन जेप्रकास वापस पटना जाने ही वाले थे मगर उनका स्वास्तिय ठीक नहीं था और फिर वहीं दिल्ली में गांदी शान्ती परतिश्टान में ठैर गए थे इसी दिन इंद्रा गांदी ने पच्छी मंगल के मुखे मंत्री सिदार शंकर राय को फोन करके अपनी आवास पर बुलाया था जो उसमें दिल्ली में मौजूद थे और फिर थोड़े ही समय में सिदार शंकर सपदरगंज रोड पहुँच गए थे जैसे ही सिदार दाखिल हुए इंद्रा गांदी बड़ी गंभीर मुद्रा में में मेज पर बैटी थी सिदार शंकर राय समय धानिक मामलों की विससे ये माने जाते थी और इंद्रा विकट परिस्तिती से बाहर निकलना चाह रही थी और फिर सिदार शंकर राही वे वेक्ती था जिन्होंने आपात काल लगाने का आइडिया दिया था इंदिरा ने सुदार से कहा कि वे नहीं चाहती कि आपात काल से पहले अपने मंत्री मंडल के सामने इस मामले को रखा जाए तो फिर सिद्दार शंकर का जौब था कि वे राष्टपती को कह सकती है कि मंत्री मंडल की बैठक बुलाने के लिए प्रियाप्त समय नहीं था और करीब शाम के साड़े पांच बज रहे थी इंद्रा गांदी और सिद्दार शंकर राष्टपती भौन पहुंच जाते हैं पसोदा तयार करते हैं और यह भी तय करते हैं कि सुबह जब इमर्जेंसी का पहला दिन होगा तो ओल इंडिया रेडियो पर उनका भाशन क्या होगा दूसरा खेमा यानि संजे गांदी की टीम ये लोग तय कर रहे थे कि किन किन लोगों को जेलों में डालना हैं बिजली की लाइट कब काटनी है ताकि कल वाले दिन की खबर अकबार वाले चापी नहीं पाए अदलतों को बंद केसे करवाया जाना है इंद्रा गांदी ने अपनी टीम को यह भी बता दिया था कि सुबह 6 बजे मंत्री मंदल की बेटक हो गई और फिर करीब रात 8 बजे ही सरकारी हरकारा इमर्जेंसी का मसोदा लेकर राष्टपती भहन पहुंच गया था और फिर राष्टपती जी ने उन पर हस्ताकसर भी कर दिये थी जैसे ही राष्टपती जी के साइन हुए उसी समय से हिंदुस्तान का लोगतंतर इंद्रा गांदी वे संजे गांदी का गुलाम बन गया था इंदिरा गांधी को यह भी पता था कि कैसे उनके पिदा जी ने बड़ी मुश्किल से लोगतंतर की निव रखी थी और वे आज उनी को धूमिल करने में लगे हैं उस रात इंदिरा गांधी ठीक से सो भी नहीं पाई थी रात करीब एक बजे सभी बड़े नेताओं को गिरफतार कर लिया था उनमें परमुग थे जैप्रकास नारायन, मुरार जी देशाई, लाल कृष्ण आडवानी और ये लिस्ट बहुत लंबी थी और फिर 26 जोन की मही के तड़के ही करीब 36,000 से जादा लोगों को गिरफतार किया गया था, उनमें से 2500 लोग तो केवल बिहार से ही थी, रात में ही बादुर्शा जफर मारक की लाइटे तक कार दी थी, क्योंकि जादा तर प्रिंटिंग प्रेस वहीं पर मौजूद थी, लोगों के बुनिय इंदरा गांदी ने लोगसवा को भंक कर दिया था और फिर नए चुनाव करवाई, मगर इस चुनाव में कांग्रेस का सूपड़ा ही साप हो गया था, इस तरह भारत में पहली बार 1997 में गेर कांग्रेसी सरकार बने थी, जनता दल के मुरार्जी देशाई भारत के नए पर संदि मात्रम